नमस्कार, मैं हूं Praveen gautam. दोस्तों, वीडियो में इस बात का विश्लेषण करेंगे कि आखिरकार कांग्रेस प्रवक्ता Alok Sharma ने anjana om kashyap पर बाहें फैलाने वाला कटाक्ष क्यों किया और क्यों ये कमेंट सरासर गलत है। इसके अलावा इस बात का विश्लेषण करेंगे कि जब लोकसभा चुनाव को सिर्फ दो महीने बीते हैं तो आज तक ने यह वाला सर्वे क्यों किया कि अगर आज चुनाव हो तो देश की जनता किसे प्रधानमंत्री देखना चाहती है। इसके पीछे का आखिर मकसद क्या है। यशवंत देशमुख जिन्होंने यह सर्वे किया है उनको भी एक्सपोज करेंगे। पहले बात करते हैं कि सर्वे में क्या दिखाया गया है। anjana om kashyap बड़ा खुश होकर बताती है कि देखिए, आज अगर चुनाव होते हैं तो नरेंद्र मोदी को उनचास फीसदी लोग प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं, वहीं rahul gandhi को उनसे आधे से भी कम यानी बाईस फीसदी लोग प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं। दोस्तों, क्या प्रधानमंत्री का चुनाव नजदीक है? अभी तो चुनाव बीता है, ढाई महीने चुनाव परिणाम को आए हुए हैं और उसके बाद हमारे देश का बड़ा चैनल PM modi की लोकप्रियता दिखाने को आखिरकार क्यों मजबूर है? यशवंत देशमुख ने यह वाला सर्वे क्यों किया? हरियाणा में चुनाव है, सर्वे बनता है, महाराष्ट्र में चुनाव है, सर्वे बनता है, तो क्या PM modi वहां जाकर मुख्यमंत्री बनने वाले हैं? PM modi को लेकर आखिरकार इस तरह का सर्वे करने का क्या मतलब है कि आज अगर चुनाव होते हैं तो देश की जनता किसे प्रधानमंत्री देखना चाहती है? और इस बात में कोई दो राय नहीं कि rahul gandhi की लोकप्रियता में उछाल आया है, फिर भी बाईस फीसदी लोगों की पसंद rahul gandhi को बताया गया है। दोस्तों, अपने आप में इस आंकड़े पर कई सवाल खड़े होते हैं। जब इंडिया गठबंधन ने rahul gandhi को अपना नेता मान लिया है, जब उन्हें लीडर ऑफ अपोजिशन बनाया गया तो किसी दल ने विरोध नहीं किया। कई बीजेपी समर्थक पत्रकार ये विश्लेषण करते हैं कि देखिए, भारत में बीस प्रतिशत से ऊपर मुसलमान हैं, तो मुसलमानों का सपोर्ट तो पहले ही rahul gandhi के साथ है, कांग्रेस के साथ है, वो उन्हें प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं, चाहे वोट किसी को भी दें, चाहे यूपी में अखिलेश यादव की पार्टी को वोट दें या फिर बंगाल में ममता बनर्जी को मुसलमान वोट देता है, लेकिन प्रधानमंत्री के तौर पर बहुत सारे मुस्लिम rahul gandhi को प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं। ये बीजेपी समर्थकों का विश्लेषण होता है। तो बीस परसेंट से बीजेपी समर्थकों के अनुसार ही rahul gandhi शुरुआत करते हैं, तो सिर्फ क्या दो प्रतिशत हिंदू rahul gandhi को पसंद करते हैं? हिंदुओं के अलावा सिखों की भी आबादी है, बौद्ध भी हैं, बाकी धर्म के लोग भी हैं, तो क्या उन सब में सिर्फ दो प्रतिशत लोग rahul gandhi को पसंद करते हैं? इस तरह के सर्वे का आखिरकार आधार क्या है? एक लाख छत्तीस हजार लोगों के आकलन पर इस तरह का निचोड़ निकाल लिया गया। इसके अलावा PM modi को लोकप्रिय साबित करने के लिए क्या दिखाया जा रहा है दोस्तों, आपको हंसी आएगी किस तरह का सर्वे दिखाया जा रहा है। इस बात का आखिरकार क्या लॉजिक है? यह सर्वे किया गया कि भारत का अब तक का सबसे अच्छा प्रधानमंत्री कौन रहा है।
इसमें बावन फीसदी लोग मानते हैं कि नरेंद्र मोदी सबसे अच्छे प्रधानमंत्री रहे हैं। दोस्तों, इसमें अपने आप में हंसी वाली बात है कि उनचास फीसदी लोग ये मानते हैं कि अगला प्रधानमंत्री PM modi को बनना चाहिए। दोस्तों, अपने आप में कितना विरोधाभास है, कितना बड़ा मजाक है कि बावन फीसदी लोग नरेंद्र मोदी को सर्वकालीन महान प्रधानमंत्री मानते हैं और वर्तमान में सिर्फ उनचास फीसदी लोग देखना चाहते हैं, तो तीन फीसदी लोगों का आखिरकार मोहभंग कैसे हो गया? मतलब जो प्रधानमंत्री को सर्वकालीन महान प्रधानमंत्री बताते हैं वो क्यों वर्तमान में नहीं देखना चाहेंगे? अपने आप में कॉमन सा सवाल है, कॉमन सेंस की बात है। और यह दिखाता है किस तरह आंकड़ों की बाजीगरी में भी कितनी बचकानी गलतियां कर देते हैं। और इसके अलावा बारह फीसदी लोग अटल बिहारी वाजपेयी, बारह फीसदी लोग मनमोहन सिंह, दस प्रतिशत इंदिरा गांधी और पांच प्रतिशत जवाहरलाल नेहरू को प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं। और इस पर पब्लिक क्या कहती है? मुश्किल से एक प्रतिशत लोग बचे होंगे जिन्होंने नेहरू का कार्यकाल देखा होगा और पांच प्रतिशत बचे होंगे जिन्होंने इंदिरा का कार्यकाल देखा, और उनकी तुलना ये अब से कर रहा है। मतलब इस सर्वे को लेकर सवाल खड़े कर रही है पब्लिक कि पूर्व प्रधानमंत्री को क्यों नीचा दिखाया जा रहा है। मतलब ऐसी क्या मजबूरी है PM modi को लोकप्रिय दिखाने की, क्या टास्क मिला है? और वर्तमान दौर में जब बीजेपी के खुद समर्थक नाराज हैं, सोशल मीडिया पर भड़ास निकाल रहे हैं कि PM modi कमजोर हो रहे हैं, लोकप्रियता कम हो रही है, बार-बार यूटर्न ले रहे हैं, उसके बाद आखिरकार शायद यही मजबूरी थी कि PM modi की छवि डैमेज हो रही है। विपक्ष आरोप लगा रहा है कि देखिए हमने उनका कॉन्फिडेंस ध्वस्त कर दिया है। rahul gandhi खुलेआम दावा करते हैं कि PM modi डरे हुए हैं, पहले छाती फुलाकर आते थे, अब एकदम से कॉन्फिडेंस हिला हुआ है। तो क्या वो छवि बचाने के लिए इस तरह का सर्वे दिखाया गया है? और जिन व्यक्ति ने यह सर्वे किया उनको लेकर भी बहुत सारे सवाल खड़े होते हैं। यशवंत देशमुख के कितने सर्वे गलत साबित हुए हैं? दोस्तों, दो हज़ार उन्नीस का जो हरियाणा का चुनाव था, पिछला जो चुनाव था हरियाणा में, उसमें यशवंत देशमुख का मजाक बन गया था। उन्होंने एबीपी न्यूज के लिए सर्वे किया था और एग्जिट पोल में हरियाणा में बीजेपी की अस्सी से ज्यादा सीट दिखाई थी, शायद तिरासी सीट दिखाई थी। उसके बाद मुझे हरियाणा एक्सपर्ट के तौर पर एबीपी न्यूज पर बुलाया गया। मैंने दावा किया कि चालीस के आसपास सीट आएंगी। जुबान पर शायद सरस्वती थी कि पूरी चालीस सीट आई, क्योंकि हम लोगों ने हरियाणा में ग्राउंड पर काम किया था। तो जो सर्वे एक्सपर्ट हरियाणा जैसे छोटे से राज्य में निचोड़ नहीं निकाल सकता, चलो पांच सीटों का गैप हो जाए, दस सीटों का गैप हो जाए, डबल से भी ज्यादा गलत साबित हुए थे यशवंत देशमुख। दोस्तों, मुझे याद है कि चुनाव परिणाम के दिन जब पोस्टल बैलेट खुले तो यशवंत देशमुख चौड़े हो गए, क्योंकि पोस्टल बैलेट में बीजेपी को शुरुआती बढ़त मिल गई थी। तो उन्होंने दावा किया कि ये फैक्टर हैं, वो फैक्टर हैं। उसके बाद बीजेपी पिछड़ती चली गई तो यशवंत देशमुख की बोलती बंद हो गई।
हरियाणा जैसे छोटे स्टेट में जो निचोड़ नहीं निकाल सकते, आखिरकार वो अपने आप को सर्वे एक्सपर्ट कैसे बता सकते हैं? कितने सर्वे गलत साबित होंगे यशवंत देशमुख के? फिर भी हमारे देश के मेन स्ट्रीम मीडिया ऐसे व्यक्ति की विचारधारा के आधार पर, ऐसे व्यक्ति के सर्वे के आधार पर इतने बड़े चैनल पर इस तरह का सर्वे दिखाया जाता है जिसमें विपक्ष को नीचा दिखाया जाता है, विपक्ष को कमजोर दिखाया जाता है, PM modi को लोकप्रिय दिखाया जाता है। और इसे लेकर कांग्रेस से सवाल खड़े किए हैं। कांग्रेस प्रवक्ता Alok Sharma ने anjana om kashyap और यशवंत देशमुख को क्या कहा, मैं आपको दिखाता हूं। हालांकि उन्हें अंजना पर इस तरह का कमेंट नहीं करना चाहिए था, बाहें फैलाने वाला, क्योंकि anjana om kashyap की इसमें कोई गलती नहीं है। anjana om kashyap एक एंकर हैं, उन्हें बोला जाता है कि आज आपको ये बुलेटिन दिखाना है तो बुलेटिन दिखाती हैं। उन्हें बोला जाता है कि आपको ये सर्वे दिखाना है, वो सर्वे दिखाती हैं। उन्होंने सर्वे तैयार नहीं किया तो सवाल यशवंत देशमुख से होने चाहिए। Alok Sharma क्यों गुस्सा हो जाते सैंपल साइज को लेकर? उनका बयान मैं आपको सुनाता हूं कि Alok Sharma ने आखिरकार क्या कहा आज तक के इस तरह का सर्वे दिखाने पर। सवाल उनके जायज हैं, गुस्सा उनका जायज है। सर्वे पर सवाल उठाते हुए क्या कहते हैं Alok Sharma, जरा सुनिए।
सवाल लिया कि बेस्ट पीएम कौन है, और अंजना जी आपने भी दोनों बाहें फैलाकर कह दिया, अरे भाई जो व्यक्ति 1966 में चला गया उसकी तुलना आज के प्रधानमंत्री से कर रहे हैं।
दो बाहें फैला के क्या होता है सर? कुछ भी बोलते हैं आप भी आलोक जी।
मैं, मैं फिर कह रहा हूं कि आपने भी पूरा कहा कि भाई modi नामक, मैं, मैं, मैं फिर कहूंगा दोनों बाहें फैलाकर कहना एक मुहावरा है और उसमें कहीं कोई आपत्तिजनक नहीं है। वापस आता हूं, जिन लोगों ने इंदिरा जी की डेथ के बाद जिनका जन्म हुआ वो कितनी परसेंटेज है देश के अंदर?
आप लोग वैसे।
1984 के बाद आज यंगेस्ट नेशन है, आज कितने लोग हैं? 145 करोड़ लोगों में।
तो इस तरह गुस्सा करते हैं Alok Sharma, गुस्सा करना बनता है। वो सवाल उठाते हैं कि इतना बड़ा देश है, 1,36,000 लोगों के सैंपल सर्वे पर आप इस तरह का निचोड़ कैसे निकाल सकते हैं? जो पूर्व प्रधानमंत्री दुनिया में नहीं रहे उनसे लोकप्रिय आप PM modi को कैसे दिखा सकते हैं? और कितनी प्रतिशत आबादी ने उस दौर की सरकार को देखा है? तो इस तरह के सर्वे का कोई मतलब नहीं है सिवाय इस बात के कि PM modi को सर्वाधिक लोकप्रिय दिखाना है, PM modi का महिमा मंडन करना है, क्योंकि वर्तमान दौर में छवि को काफी धक्का पहुंचा है, अपने ही समर्थक नाराज हैं, एक शक पैदा हो गया है कि PM modi वाकई 56 इंच वाले प्रधानमंत्री बचे हैं। modi की गारंटी आखिरकार कहां गई? अपने मुद्दों को छोड़कर बार-बार यूटर्न ले रहे हैं तो छवि डैमेज हो रही है। और इस सर्वे को लेकर पब्लिक क्या कहती है? सर्वे को लेकर जब एग्जिट पोल में टीवी चैनलों का मजाक बना था तो रुफैल गांधी कहते हैं एग्जिट पोल की फजीहत को ज्यादा वक्त नहीं गुजरा तो पब्लिक कहती है अभी कुछ महीने भी नहीं गुजरे जब अरुण पुरी के चैनल की 400 पार वाले एग्जिट पोल प्रोपेगेंडा पर फजीहत हुई थी। एक्सपर्ट रोने का नाटक कर रहे थे। फिर से मूड ऑफ नेशन के नाम पर चुनाव से पहले भाजपा का मूड बनाने आ गया। ये लोकतंत्र का अपराधी है। और भी कुछ शब्दों का इस्तेमाल किया है, वो शब्द हम यहां पर दोहराना नहीं चाहते।
विनी कोहली फोटो दिखाती है प्रदीप गुप्ता की, जब वो आज तक पर आकर रोए थे कि मेरे से गलती हो गई, ब्लंडर हो गया। लेकिन यशवंत देशमुख से ऐसी उम्मीद भी नहीं है। प्रदीप गुप्ता शायद थोड़ा दिल से काम करते, गलत साबित हो गए तो आंखों में आंसू आ गए, कोई बात नहीं, लेकिन यशवंत देशमुख से ऐसी उम्मीद करना भी बेमानी है। एक और ट्विटर यूजर कहते हैं, सूत्र बता रहे हैं कि लोग दफ्तर के अंदर ही सर्वे करते हैं, कटाक्ष करते हुए, मजाक करते हुए कहते हैं। हालांकि एक तरफ अंजना, सुधीर, राहुल, चित्रा और श्वेता को बिठाया जाता है और दूसरी तरफ राजदीप को, तो एक तरह से मजाक कर रहे हैं लोग। एक और ट्विटर यूजर कहते हैं, और यशवंत देशमुख के साथ जिसका सर्वे कभी सही नहीं होता, पता नहीं मीडिया वाले उनमें कौन सा टैलेंट देखते हैं। यशवंत देशमुख सर्वे से साफ साफ पता चल रहा है कि किसी पार्टी विशेष के लिए ही बनाया गया है। तो यशवंत देशमुख का ट्रैक रिकॉर्ड दिखाकर पब्लिक सवाल कर रही है कि इतने गलत सर्वे दिखाने के बावजूद देश के बड़े चैनल ऐसे व्यक्ति को सर्वे एक्सपर्ट बनाकर देश का मूड दिखाने या देश का मूड बनाने की कोशिश क्यों करते हैं, और क्या यह गलत नहीं है? दोस्तों, महाराष्ट्र में चुनाव होना है, हरियाणा में चुनाव होना है और इस बात में कोई दो राय नहीं कि बीजेपी की छवि को झटका लगा है। कई सर्वे ये भी दिखाते हैं कि rahul gandhi की लोकप्रियता में इजाफा हुआ है। उसके बावजूद अगर हमारे देश के टीवी चैनल पर बिना किसी टाइमिंग के, बिना प्रधानमंत्री के चुनाव के PM modi का इस तरह महिमा मंडन किया जाता है तो सवाल उठेंगे। और यही सवाल पब्लिक उठा रही है कि आखिरकार टीवी चैनल और बीजेपी मिलकर किस तरह देश को लगातार बेवकूफ बनाएंगे, कब तक बनाएंगे, आखिरकार कब बैलेंस वाली पत्रकारिता की जाएगी। आप इस पूरे मुद्दे पर क्या सोचते हैं कि क्या वर्तमान दौर में टीवी चैनलों का ऐसे सर्वे करना बनता है जिसमें देश की जनता से यह पूछा जाए कि वर्तमान में आप किसे प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं, जबकि चुनाव को सिर्फ दो महीने बीते हैं? तो इस तरह के सर्वे का आखिरकार मकसद क्या है? आप इस पूरे मसले पर क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। इसके अलावा अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन के जरिए आर्थिक सहयोग भी दे सकते हैं। साथ ही वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।